नमस्कार, मैं Sahil Singh, DDC candidate Lohai Malhar constituency से। मेरा चुनाव निशान है हेलीकॉप्टर जहाज। मैं आपसे अपील करना चाहूँगा मीडिया के माध्यम से कि उस पर मोहर लगाएं ताकि हम इकट्ठे साथ मिलकर हमारी जो कुछ समस्या हैं, छोटी छोटी हमारी समस्या हैं, जिन पे जिन्हें हर बार एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा, सरकार द्वारा नज़रअंदाज किया गया, तो उनके उनके खिलाफ हम आवाज़ उठा सकें, अपनी एक आवाज़ बुलंद कर सकें। हमने देखा भाजपा के साथ काफ़ी देर में जुड़ा रहा, लेकिन भाजपा ने निराशा के अलावा हमें कुछ नहीं दिया, हमें इस्तेमाल किया, राजनीति की, झूठी राजनीति की, झूठे वादे किए और गरीब से, जो गरीब तबका था वो सबसे ज़्यादा दबाया गया। हमारा पहाड़ी इलाका था, इसको स्पेशल अटेंशन देने की ज़रूरत थी, ये ऊपर जाके बात करने की ज़रूरत थी हायर अथॉरिटी से, स्टेट अथॉरिटी से, सेंट्रल अथॉरिटी से कि इसको स्पेशल अटेंशन दी जाए कि हमारा इलाका आज भी पिछड़ा हुआ है, बिजली पानी की समस्या आज भी है, पहले भी थी और आज भी। हम कौन सी सदी में जा रहे हैं और आज भी समस्या है। हमारे डेली वेजर्स और एसपीओ बीडीसी जो थे, उन्हें उनकी पूरी जिंदगी के साथ खिलवाड़ हुआ। जो एस, एक बारिश होने बारिश होने के कारण भी हम लगे हुए हैं, कोशिश अपनी पूरी है, लेकिन मेरी टीम थोड़ी जो चल रही है उन्हें थोड़ी तकलीफ हो रही है। मैंने भी रेनकोट डाला है, लेकिन हम चल ही रहे हैं। बारिश और बर्फबारी के कारण हम थोड़े इलाकों में नहीं भी जा पा रहे हैं, लेकिन मेरा मीडिया के माध्यम से ए, मैं सबसे अपील करना चाहूँगा कि मेरा निशान हेलीकॉप्टर है, हेलीकॉप्टर पे मोहर लगाएं ताकि वो मैं जीत सकूं और आपका वोट मुझ तक पहुंच पहुंच सके और मैं आपकी आवाज़ आगे उठा सकूं। आपकी क्या मेरी अपनी आवाज़ है, मेरे अपने इलाके की आवाज़ है। तो बारिश के कारण अभी भी मैंने रेनकोट पहना है, पूरा गिला हो चुका था मैं, लेकिन हमारा टूर जारी है, मेहनत जारी है, हम मेहनत करने वाले हैं और हम अपने लोगों के लिए लड़ेंगे, ऐसी बात नहीं है। तो जो हमारे राइट होंगे हम सब इकट्ठे होके वो राइट अपने लेके आएंगे। और डुगैनी वालों को अब अंधेरे में रहना नहीं पड़ेगा। डुगैनी वालों को तो मैं स्पेशल कहता हूँ कि मेरा तो डुगैनी में ही वो रहेगा, मैं वहीं रहूंगा वो, क्योंकि वो उन लोगों को स्पेशल अटेंशन की जरूरत है। वहां पे कई चीजों की कमियां हैं, वो पूरी होनी चाहिए। तो मैं सबसे अपील करूंगा अपने ढग्गर डुगन ढग्गर डुगन दमान भुलरी और Lohai malhar ब्लॉक और डुगैन ब्लॉक से, बकोगा पंचायत से कि मुझे मौका दे, मैं आपके बीच का हूँ। ये बाहर के आदमी जो आए हैं ये हमें लूटने आए हैं, हमारा मजाक लेने आए हैं, हमें सो, सोचते हैं कि ये लोग बिल्कुल जीरो हैं, तो ये बस वोट लेके भागने वाले आदमी हैं, ये कोई दिख, दिखने वाला नहीं है। और जो पार्टियों ने नुमाइंदे दिए हैं वो सिर्फ इसके लिए दिए हैं, उनने जो रिप्रेजेंटेटिव या जो मैंडेट दिया है वो इसके पीछे दिया है। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, पूरी दुनिया जानती है कि ये इनकी क्या चाल क्या चाल चल रहे हैं। इसलिए मैं धन्यवाद करना चाहूंगा और जिन तक मैं नहीं पहुंचा हूं, मेरी आपकी मेरी आवाज आप तक पहुंच रही होगी तो मैं अपील करूंगा कि मेरा साहिल सिंह मेरा नाम है और हेलीकॉप्टर मेरा निशान है, आप याद रखें और अपना कीमती वोट मुझे दें। धन्यवाद।
अगर ये विचारधारा रखते हैं कि लोगों को गुमराह करते हैं कि सिर्फ पार्टी वाले ही काम करवा सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसकी जीती जाती मिसाल पेश की है बीडीसी चेयरमैन जो बिलावर से हैं, उन्होंने लोगों के इतने काम करवाए हैं, लोगों के साथ जुड़े हुए हैं, लोगों के छोटे छोटे काम वो खुद जाके करवाते हैं। कभी आप मिले उनसे, फोन पे बात करें, खुद काम करवाते हैं। हमें कहते हैं जी 370 हमने तोड़ दी तो अब आप हिंदुस्तान के साथ मिले हो। हमें बड़ी खुशी हुई कि जी तोड़ दी, अब हम हिंदुस्तान के हैं, एक झंडा होगा हमारा, बड़ी खुशी हुई। लेकिन आज भी लखनपुर में बैरियर लगा हुआ है। लखनपुर में बाकी सारी जगह खुली हुई है, लेकिन लखनपुर में बैरियर लगा हुआ है। और जी जेबों में पैसे जा रहे हैं, पैसे देंगे तब एंट्री मिलेगी, नहीं तो नहीं मिलेगी। तो वहां पे भी करप्शन इनने चालू रखी हुई है कि लखन लखनपुर से अंदर आना है तो जाली पास, और वो अभी भी चलता जा रहा है काम, उसको भी बंद नहीं किया। बाकी जगह, बाकी आप स्टेट्स में घूमो, जहां मर्जी घूमो, लेकिन आज भी जो जम्मू है वो अलग ही है, चाहे वो इंटरनेट के माध्यम से हो या जैसे भी। हमारे जवान वहां शहीद हो रहे हैं, इतनी भारी तादाद में शहीद हो रहे हैं, लेकिन कोई प्रॉपर एक्शन नहीं हुआ हो रहा, कोई एक्शन नहीं ले रहा, सारी एजेंसियां चुप हैं। बस ये सिर्फ वोट, वोट, वोट इनके लिए, बीजेपी या सरकारों के लिए सिर्फ एक ही एक ही इनके मन में बात है, वोट, वोट, वोट और वोट ही चाहिए। तो इस बार वोट नहीं, इनको जनता दिखाएगी, इस, इस बार इन्हें इलेक्शन में पता चल जाएगा। धन्यवाद। इसके लिए हमें एक होने की जरूरत है। आप मेरा साथ दें। इनने समय कम किया, इनकी मर्जी से, इनकी डिक्टेटरशिप से, इनकी तानाशाही से सारे कम हो, काम होते हैं। नहीं तो इन्हें इलेक्शन की नोटिफिकेशन पैंतालीस दिन पहले निकालनी चाहिए थी और प्रॉपर क्राइटेरिया, प्रॉपर चैनल के साथ प्रचार का टाइम देना चाहिए था, ताकि हर पंचायत, अब इनने दस दिन में कहा है कि भाई आप बीस पंचायतें कवर करो, एक दिन में दो पंचायतें कवर होती हैं क्या? कभी नहीं होती। एक दिन को भी, एक पंचायत को भी पांच पांच दिन लगते हैं, हर किसी के साथ मिलना होता है, हर किसी की बात सुननी होती है। मैं मैं भी हर किसी के पास जाऊं, मुझे भी ऑब्जर्व करें, सभी ऑब्जर्व करें। और ये भाजपा ने अपनी नीति लगा के कि हमारे कार्यकर्ता फैले हुए हैं और कार्यकर्ता भी ऐसे हैं कि वो देश को देश को क्या इलाके को बेच देंगे। अभी तक कुछ नहीं उन्हें सोचना चाहिए, एक होना चाहिए हम सबको। तो इसी के साथ मुद्दा रखा कि जनाब यूटी में टोल प्लाजा होते ही नहीं है, लेकिन उसके बाद इन्होंने टोल प्लाजा पे टोल प्लाजा, पहले लखनपुर का खत्म किया, फिर सोचा कि जेब से हमारे जेबें खाली होने लग पड़ी हैं तो भाई जेबें भरो, टोल प्लाजा पे टोल प्लाजा लगाओ और लगाओ भी जम्मू में, कोई बात नहीं, जम्मू के लोग सीधे साधे हैं, इनको जितना मैं सरल भाषा में कहूंगा, जेबे के हाँ, जिन्ना रगड़ी सकते हो रगड़ी लाओ, जम्मू वाले जिन्ना रगड़ी सकते हो रगड़ी लाओ, तो मैं इत्थै बैठे दा। तो ये भाजपा के जो ठेकेदार बने हुए हैं, इन्हें भाजपा को डुबा के रख दिया, जम्मू के लोगों के साथ खिलवाड़ किया, जम्मू के लोगों का इन्हें सौदा कर दिया और जम्मू के लोगों को बेच दिया है। इन्होंने प्राइवेट कंपनियों के आगे बेच दिया है, चाहे लाइट प्राइवेट की हो, जैसे भी इन्होंने बेच दिया है जम्मू के लोगों को। हम हम इनसे बड़ी उम्मीद लेके आए थे, लेकिन उन्होंने निराश किया। हमारे मिहाड़ी के बच्चे हैं, तीन तीन घंटे पैदल चल के जाते हैं और तीन घंटे बाद वापस आते हैं। हमारा डग्गर इतना अच्छा खूबसूरत स्थल है, मैं पहले भी बात करता रहा, डग्गर डुग्गन और बाड़ी वाले साइड, बाड़ी तो चलो कॉन्स्टिट्यूंसी में नहीं है, लेकिन बनी तो हमारा है, इतने खूबसूरत है, हिमाचल से भी ज्यादा खूबसूरत है। अगर कहते हैं श्रीनगर में जन्नत है तो हमारे जो इलाके हैं वो भी स्वर्ग से कम नहीं है, लेकिन उन्हें स्वर्ग इस साइड टूरिज्म लाते ही नहीं है। कभी भी इन्होंने कोशिश नहीं की कि हम टूरिज्म पोटेंशियल आए। जब ये सत्ता में थे तब नहीं कर सके तो आप क्या करेंगे? लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार जो है आप मेरा साथ दीजिए, independent candidate का साथ दीजिए, हम इन्हें दिखाएंगे। हम अपनी छोटी छोटी प्रॉब्लम लेके हम गवर्नर साहब से भी बात करेंगे और डीसी साहब से भी कि जनाब, हमारे इलाकों को स्पेशल अटेंशन की जरूरत है। आप अगर बाकियों को देते हैं तो हमें 5 मिनट एक्स्ट्रा दीजिए अपने, तो उनसे लड़के लाने वाली कुछ चीजें वो देंगे, लेकिन कुछ चीजें हमें जबरदस्ती वहां से खींच के लानी है। अब बात करते हैं, बिजली इनने प्राइवेट कर दी। हमारे जम्मू वालों के लिए तो हमेशा हमने बीजेपी पे भरोसा किया, लेकिन बीजेपी ने हमें बिजली प्राइवेट कर दी। रोड की हालत देखें, इतनी बुरी हालत है, कोई नहीं थी। अभी जब से ये आए हैं, हम, हमने सोचा था कि कोई होगा, काम होंगे, लेकिन बिल्कुल भी नहीं। परेशानियां ही परेशानियां दी हैं। करप्शन के लिए इनने मुद्दा उठाया था कि जी करप्शन हम खत्म करेंगे। हर आदमी जानता है, मैं नहीं कहता, आप अपने दिल से ही पूछिए, आज करप्शन खत्म हुई है या बढ़ी है? हाईएस्ट पीक पे पहुंच गई है करप्शन, तो उन्हें रोकने की जरूरत है। हमारे जो नुमाइंदे खड़े हुए हैं, अगर यही ऑल डिपार्टमेंट मीटिंग लें, जम्मू के साथ कितना बुरा कर रहे हैं। ये तो जम्मू के एजेंडा लेके आई थी तो बीजेपी पार्टी की, हाँ जी, हम जम्मू के लिए इतना, आज भी हमारे बच्चे जो गरीब बच्चे हैं, जो बुक्स अफोर्ड नहीं कर सकते, उन्होंने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने हैं, जेकेएएस का देना है या आईएएस का देना है, तो कई बुक्स अफोर्ड नहीं कर सकते, वो इंटरनेट से अपनी पढ़ाई करते थे, इंटरनेट से स्टडी मटेरियल लेते थे और कॉपी पे करके और वो पढ़ा करते थे। लेकिन 2G की वजह से वो आज नहीं पढ़ पा रहे हैं। लेकिन ये नहीं सोचते हमारी कठुआ वालों की गलती क्या है। मुझे बताएं कि हमने एक भी पत्थर मारा या जो कोई ऐसी एंटी नेशनल एक्टिविटी यहाँ पे हुई हो। अगर ये कहते हैं सिक्योरिटी रीजन देते हैं कि सिक्योरिटी रीजन है, तो हमारी फोर्सेस कैपेबल है उनके साथ लड़ने के लिए। इंटरनेट बंद होने के बाद क्या ऐसी एक्टिविटियां नहीं हुई हैं श्रीनगर में? अगर ऐसा ही है, अगर ये कहते हैं कि वो हैक कर लेते हैं हमारी इंफॉर्मेशन, तो ये इसरो वगैरह, इंडियन स्पेस रिसर्च सेंटर, ये खोले ही किस लिए हैं? इतना इतना खर्चा इन पे हो ही क्यों रहा है कि अगर मिलिटेंट ही हमारे हैक कर जाते हैं, वो अनपढ़ लोग हमें हैक कर जाते हैं और हमारे साइंटिस्ट फेल हैं उनके आगे, इसका मतलब तो खोले ही क्यों है? वो बंद कर देने चाहिए। इन्हें सोचना चाहिए, ये हमारे साथ मजाक करते हैं हर बार। हमें इन्होंने अपनी जूती लीव लेने की क्या जरूरत है भाई? अगर आपने काम किए होते तो खुद आपको वोट मिलते। अब उन्हें बुला रहे हैं, बाद में ये कोई नहीं देखेंगे। हमारे लोगों को ये चीज सोचनी चाहिए कि ये जो स्मृति ईरानी है, ये जयराम ठाकुर हमारे काम आने वाले नहीं है। जिन्हें हम चुनेंगे वही हमारे काम आएंगे। और नेता जो होना चाहिए हमारे बीच का होना चाहिए, जो हमारी आवाज रख सके और जिसे तरीका भी हो काम कराने का। एक हर जैसे एक मिस्त्री मकान का काम एक मिस्त्री कर सकता है, अगर मुझे बोलो तो मैं थोड़ी मकान बना सकता हूँ, मुझे आता नहीं होगा तो मैं पीछे पीछे ही, अगर मैंने वादा कर दिया जी हाँ मैं आपका मकान बनाऊंगा, मुझे आता नहीं होगा, मैं तो नेचुरली पीछे पीछे होऊंगा। तो वैसे ही जिसको तरीकाकार हो, जो थोड़ा लॉ नोइंग हो, जिसको तरीका हो कि कैसे काम करना है, उसे आगे लाएं। इन, अगर इन नुमाइंदों के भरोसे हम बैठे तो पूरे इलाके की बर्बादी हो जाएगी। ये इलाका बेचने की बात है जो इन लोगों के साथ चल रहे हैं और पार्टी पार्टी कर रहे हैं। पार्टी पार्टी पार्टी, ये इलाके के दुश्मन है, ये इलाके के दुश्मन है, हमारे पहाड़ी लोगों के ये दुश्मन है जो पार्टी पार्टी कर रहे हैं। आप आप ही सोचिए कि पार्टी ने आज तक हमें दिया ही क्या है। बुजुर्ग महिला थी, उनसे मेरी बात हुई तो पुछना लगी पे कि इंदा जेह्ड़ा पीएमओ थी गया सो हैन भी बचुरे न या घटी सो लही दे भी नहीं अजकल। नया ना ना ठीक न, मैं टीवी पर तकाया थी गया तो ठीक ठीक ठाक न सो। तो मतलब कि ऐसी इमेज बन गई है कि पता नहीं है भी है नहीं है हमारे लिए। तो कईयों को लगता है कि वो तो है ही नहीं है, लेकिन मैं उन्हें बता देना चाहता हूँ कि हैं वो, लेकिन दिल्ली बैठे हैं, हमें भूल चुके हैं। तो उसके बाद जो डेवलपमेंट है वो जज की जाती है, जो उस जज की जाती है वहाँ की रोड कनेक्टिविटी की वजह से, रेलवे की कनेक्टिविटी और एयरवेज की कनेक्टिविटी। रोड की हालत आप देख लें, हमारी पहाड़ी इलाके की इतनी खस्ता हालत है रोडों की। पहाड़ी इलाके की तो छोड़ो, भाजपा के राज में बिलावर की हालत देख लो आप, बिलावर प्रॉपर रोड की हालत देख लो, इतनी बुरी हालत है। इनसे वो नहीं हुआ तो ये क्या करेंगे। छोटी छोटी प्रॉब्लम है लोगों की, छोटी छोटी। मैं तो यहाँ का हूँ, मुझसे बेहतर और कौन जान सकता है। आप बीती मेरे साथ हुई हैं तो छोटी छोटी प्रॉब्लमें हैं, वो उनसे सॉल्व नहीं होती हैं। बने ये एमएलए हैं, मिनिस्टर बने हुए हैं, हमने इन्हें बना के भेजा, लेकिन ये छोटे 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 हमारे दर्द में हमारे साथ नहीं है। माँ है, माँ है मेरी, मेरी मासी भी है, लेकिन मुझे सबसे पहले अपनी माँ की करनी होती है। माँ से ज्यादा हमदर्दी होती है, फिर हम मासी के। वैसे ही पहले अपनी मातृभूमि से होती है, बाद में मासी की सेवा होती है। तो उन्हें अगर इतना ही था तो अपने इलाके में जाके इलेक्शन कंटेस्ट करके अपने लोगों की सेवा करते, यहाँ आने की उन्हें जरूरत ही नहीं पड़ती। उनने यही देखा कि यहाँ के लोग सीधे साधे लोग हैं, हम उन्हें गुमराह कर जाएंगे और गुमराह करके हम उनसे वोट ले जाएंगे, दोबारा उन्होंने भी शक्ल नहीं दिखानी है। वो यही, उन्हें क्या हमदर्दी हो सकती है भाई। हम हम यहाँ के Lohai malhar के पहाड़ी लोग, वो सिटी से आए हुए बंदे, उन्हें क्या हमारे साथ हमदर्दी हो सकती है। सेंटर की स्कीमें जो आती हैं, हमारे नुमाइंदे जो हमने चुन के भेजे हैं, या अब मोदी जी अब वो जहाज लेके आ रहे हैं आप जी, अगर इन्होंने काम किए होते तो इन्हें जहाजों की जरूरत नहीं पड़ती, लोग खुद इन्हें वोट देते। अब उन्हें तकलीफ लेने देने की क्या जरूरत है। जो हिमाचल से लीडर आएंगे, कल को हम हमारी हमारा कोई काम होगा तो हिमाचल का लीडर थोड़ी सॉल्व करेगा। या स्मृति ईरानी जी का टूर बना रहे हैं यहाँ पे, ऐसे कोई नहीं दिखा। अभी इलेक्शन आई तो सारे आने लग पड़े, कोई जहाज उड़ाएंगे, सारी पॉलिसियां लगाएंगे। ऐसे ऐसे हमारे इलाके में जब हमें प्रॉब्लम थी कोई नहीं दिखा। अभी जहाज लेके सभी आने, स्मृति ईरानी आ रही है, कोई जयराम।